इतनी सारी गाजर देखकर आप समझ ही गए होंगे कि मैं क्या बनाने जा रही हूँ। पर फ्रेंड्स, इसे थोड़ा सा हम अलग तरीके से बनाएंगे। हाँ जी फ्रेंड्स, हम gajarkahalwa बना रहे हैं, बट थोड़ा सा अलग तरीके से। यहाँ पर गाजरों को मैंने छील लिया है, पर छीलने के बाद मैं इन्हें घिसूंगी बिल्कुल भी नहीं। जैसा आप सोच रहे हैं कि नॉर्मल सा gajarkahalwa है जो बस गाजरों को छील कर घिस लेते हैं और बना लेते हैं। तो यहाँ देख लीजिए, ये गाजर को मैंने एक जैसी हमें गाजर लेनी है, ना ज़्यादा मोटी गाजर लेनी है, क्योंकि हलवे में ये गाजर बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। सर्दियों में काफ़ी अच्छी गाजर आ जाती है मार्केट में, पतली सी। तो ये मैंने उसके ऊपर के जो मोटा वाला पार्ट होता है उसे काट लिया है गाजर के। और यहाँ देखिए, मैंने गाजर को घिसा नहीं है, यहाँ पर मैं इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेती हूँ। तो ना ही ज़्यादा छोटे टुकड़े कट किए ये मैंने, ना ही ज़्यादा बड़े। ये देखिए, सारी गाजर मेरी कट चुकी है। अब हम चलते हैं कुकर की तरफ। हाँ जी फ्रेंड्स, हम ये हलवा कुकर में बनाएंगे, कढ़ाई में बिल्कुल भी नहीं बनाएंगे। तो कुकर में घी डाल लिया है और घी थोड़ा सा ज़्यादा ही डालिए, क्योंकि हम हलवा बना रहे हैं तो घी डालने में बिल्कुल भी कंजूसी ना करें। तो ये रही हमारी गाजर, इनको मैंने पहले ही अच्छे से धो लिया था। अब हम जितनी भी गाजर हमने काट कर रखी है वो इसमें डाल देते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने सारी गाजर हमारे कुकर में डाल दी। ये लगभग डेढ़ किलो लगभग गाजर होंगी। इन्हें अच्छे से चला लीजिए और इसमें अब मैं ऐड कर देती हूँ दूध। मेरे पास यहाँ पर ये दो कप लगभग दूध था और थोड़ी सी मलाई, तो ये मैंने इसमें डाल दिया। इसे अच्छे से मिक्स करके अब हमें कुकर बंद कर लेना है। पहले अच्छे से मिक्स कर लेना है मलाई को। यहाँ पर देखिए मेरी मलाई मिक्स हो चुकी है और अब मैं कुकर को बंद करके कम से कम मुझे इसमें तीन सीटियाँ लगानी हैं, जिससे हमारी जो गाजर है बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। और गाजर मैंने घिसा नहीं है तो इसका मतलब ये नहीं कि इसके पीसेस इसमें दिखेंगे। हम इसे इस तरीके से बनाएंगे कि इसके एक भी पीस नहीं दिखेंगे और आप पहचान भी नहीं पाओगे कि ये गाजर मैंने घिस कर बनाई है या डायरेक्ट बॉईल करके बनाई है। और हाँ, एक बात और, जिस तरीके से अभी ये दूध दिख रहा था ना इसकी सीटी आते वक्त ऊपर, तो घबराना बिल्कुल नहीं, ये थोड़ा सा दिखेगा बट कोई टेंशन की बात नहीं है। ये देखिए कुकर मेरा ठंडा भी हो गया था तो मैंने खोल दिया है और आप देख सकते हैं गाजर हमारी कितने अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। ये मैं आपको टच करके भी दिखा देती हूँ। ये मैंने टच कर लिया है, देखिए सॉफ्ट हो गई है ना। तो अब हम इसे या तो आप इस तरीके से चम्मच की सहायता से ही इसे स्मैश कर लीजिए। अगर आप ऐसे नहीं करना चाहते तो मैं आपको एक तरीका और दिखाती हूँ। ये मेरे पास पाव भाजी स्मैशर है, तो इससे भी स्मैश कर लीजिए। अगर आप गैस पे रख के स्मैश करने में आपको दिक्कत हो रही है तो आप इसे गैस से नीचे भी उतार सकते हैं स्मैश करने के लिए। इसे हमें फटाफट से स्मैश कर लेना है।
ये यहाँ पर मेरी देखिए सारी गाजर स्मैश हो चुकी है अच्छे से और इस तरीके से ना बिल्कुल भी नहीं पता चलता कि हमने गाजर को स्मैश किया है या हमने घिस के बनाया है। और टेस्ट टेस्ट तो इतना लाजवाब आएगा कि आप पहचान भी नहीं सकते कि मैंने किस तरीके से बनाया है। और सबसे अच्छी बात कि हमारी जो हलवा है, ये बहुत ही जल्दी बनकर कम समय में तैयार हो जाता है। अब देखिए, सारी गाजर स्मैश होने के बाद मैं इसमें यहाँ पर एक बड़ा कप भर के चीनी डाल देती हूँ। भाई हलवा है तो चीनी तो बनती है ना थोड़ी सी। बस इसे सबको मिक्स कर लीजिए अच्छे से। हल, गाजर और जो चीनी है वो अच्छे से मिक्स हो जाएगी। अब हमें दोबारा से कुकर को बंद कर देना है। फिर से एक से दो सीटी हम ले लेते हैं। ये देखिए यहाँ पर मेरी सीटी आ चुकी है कुकर की। अब जब कुकर मेरा शांत हो जाएगा, इसकी जो सारी गैस है वो निकल जाएगी। जब मैं इसे खोलूँगी तो ये देख लीजिए मैंने चेक कर लिया, इसकी जो सारी गैस है वो निकल चुकी है। अब इसे हमें आराम से खोल लेना है। अब यहाँ पर जो है ऑलमोस्ट कह सकते हो हमारा हलवा रेडी है। मतलब इसमें सेवेंटी परसेंट जो हलवे का काम है, जो हम कढ़ाई में काफ़ी देर तक खड़े रह के भूनते हुए बनाते हैं, ये सारा हमारा यहाँ पर बन चुका है। अब यहाँ पर मैंने कलर डाल दिया। ये मेरे पास food colour powder फॉर्म में था, इसलिए हल्का सा पानी मिलाकर मैंने इसे डाल दिया। ये बिल्कुल भी ऑप्शनल है, अगर आपको डालना है तो आप डालिए, नहीं डालना कोई बात नहीं। पर शादियों वाला हलवा बना रहे हैं इसलिए मैंने इसमें कलर डाला है। और हमारे हलवे का मेन इंग्रेडिएंट खोआ, यहाँ पर मेरे पास खोआ था थोड़ा सा, तो ये मैंने कम से कम ढाई सौ ग्राम लगभग इसमें मैंने खोआ डाल दिया है। बस काफ़ी है इतना ही। इन सबको अब अच्छे से मुझे मिक्स कर लेना है। और सबसे बड़ी बात, कुकर में जब हम गाजर बनाते हैं तो ये बिल्कुल भी लग, हलवा बनाते हैं तो ये बिल्कुल भी लगता नहीं है। इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए और जो खोआ है उसे अच्छे से मिक्स करते हुए पका लेना है हमें हलवे को। और लास्ट में मैंने इसमें इलायची पाउडर कूट के डाल दिया था। इलायची पाउडर ज़रूर डालिए, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अब आप देख सकते हैं मेरा हलवा कितने जल्दी और कितने अच्छे से बन चुका है। अब मैं इसे सर्व कर लेती हूँ। ये बहुत गर्म है, सावधानी से सर्व करना। फ्रेंड्स, वीडियो आपको कैसा लगे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। ये देखिए यहाँ पर मैंने सारा हलवा जो है सर्व कर लिया और मेरे पास ये कुछ ड्राई फ्रूट्स के कतरन थे तो इसे डेकोरेट कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, ये मेरा इंस्टेंट हलवा बन के रेडी है बिना कुछ मेहनत के और टेस्टी, बहुत टेस्टी है। आप ज़रूर बताना है आपको ये हलवा कैसा लगा।